नमस्कार, जय जगन्नाथ। तो फिर मैं अभी यहाँ पे एक बहुत ही मालिका के विशिष्ट स्थान में हूँ जिसका नाम है समी वृक्ष। तो फिर मालिका में इसके बारे में भी बहुत सारे ग्रंथों में जिक्र किया गया है और ये समी वृक्ष वो जगह है जहाँ पौराणिक प्रमाण भी मिलता है। तो फिर द्वापर युग में जब पांडव वनवास पर थे, बारह साल की वनवास और एक साल अज्ञातवास का उनका दौर था। तो शर्त यह था कि बारह साल के वनवास के बाद एक साल उनका कटेगा अज्ञातवास में और जहाँ पे कोई उनको पहचान ना पाए। अगर इस एक साल के अंदर कोई पहचान लिया तो फिर दोबारा फिर वो बारह साल वनवास पे जाएंगे। तो फिर इसी शर्त पे वो वन वन जो है भटक रहे थे। तो ये है वही जगह जहाँ पे पांडव बारह साल के अज्ञातवास के स्थान पर जहाँ वन वन भटक रहे थे, तेरह दिन उन्होंने समय का जो समय व्यतीत किए थे मत्स्य देश में। विराट राजा का ये था मत्स्य देश, वहाँ पे उन्होंने समय व्यतीत किए थे। और इसी तेरह दिन में उनका जो युद्ध हुआ था दुर्योधन के साथ, दुर्योधन ने गोधन लेने के लिए मत्स्य देश विराट पर आक्रमण कर दिया था। हालांकि दुर्योधन को कहीं से सूचना भी मिला था कि पांडव यहीं पे छुपे हुए हैं। तो इस दौरान उन्होंने जब अटैक किया पांडव मत्स्य देश पर, तो उस समय तेरह दिन के लिए शरण में आए थे, मत्स्य राजा विराट के शरण में आए थे पांडव। तो फिर उनका जो अस्त्र है, जो दिव्यास्त्र था, तो सब कुछ छुपा हुआ था समी वृक्ष में। तो आप ये वीडियो देखकर आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा, ये तो पहाड़ है, इसमें वृक्ष कहाँ है? तो बात यह है कि ये किंवदंती यही कहता है, जब पांडवों का वनवास खत्म हुआ उसके बाद अर्जुन ने श्री कृष्ण से पूछे थे कि अब ये जो एक साल का अज्ञातवास है, हम अपना दिव्यास्त्र कहाँ रखेंगे? दिव्यास्त्र दिव्यास्त्र तो साथ में लेके हम घूम नहीं सकते, क्योंकि वहाँ पे प, प, पकड़े जाने का संभावना है, कोई हमें पहचान लेगा। फिर श्री कृष्ण ने उनको बताया था कि आप जो है महादेव शंकर जी को आराधना कीजिए। तो उन्होंने शंकर शंकर जी को, महादेव शंकर जी को आराधना किए थे। शंकर जी प्रकट हुए थे। उन्होंने खुद बताए थे कि मैं यहाँ पे समी वृक्ष हो जाऊंगा, विशाल, बहुत सारा, बहुत से एक विशाल वृक्ष, उसी वृक्ष में एक सुरंग जो होता है उसी के अंदर जो है आप पांचों भाई अपना दिव्यास्त्र जो है यहीं पर छुपा दीजिए। तो हालांकि ये वृक्ष नहीं है, और जब विराट राजा के साथ दुर्योधन का युद्ध हुआ था उसी समय फिर अर्जुन ने महादेव जी को आराधना करके उनके अनुमति लेके फिर यहाँ से वो दिव्यास्त्र उन्होंने वापस लिए थे और फिर उन्होंने युद्ध किए थे दुर्योधन से। उसके बाद जब वो शमी वृक्ष था, उसके बाद फिर महादेव खुद इसको एक पत्थर के रूप दे दिए। तो यह है विश्व की एकलौता जिसका नाम है सिंगल स्टोन हिल्स। तो एक ही पत्थर है जिसका हाइट है लगभग 700 फीट, 700 फीट के ऊंचाई का है ये पहाड़ और 700 मीटर, 700 मीटर के ऊंचाई है इसका हाइट जो है 700 मीटर है और उसका पूरा जो एरिया है वो है 1.5 किलोमीटर, पंद्रह सॉरी वन पंद्रह सौ मीटर और उसका जो है पूरा जो है एरिया है। तो ये था पुरानी कथा वस्तु। और अब अब आइए सुनते हैं कि मालिका क्या कहता है। तो मालिका में भी इसके बारे में बार बार जिक्र किया गया है। संत Achyutânanda Das जी ने उनके जो पवित्र मालिका ग्रंथ है, भविष्य मालिका के ग्रंथ है, इसके बारे में भी उन्होंने लिखे हैं, अपने पवित्र मालिका ग्रंथ में इसको स्थान दिया है। ये भक्तों के लिए बहुत ही एक महत्वपूर्ण स्थान है जहाँ पे भक्त जो है यहाँ पे आएंगे, उनका एकत्रीकरण भी होगा, उनका जो है महाप्रभु कल्कि भगवान के साथ उनका जो लीलाएं होंगे वो यहीं पे होंगे। उड़ीसा राज्य के मयूरभंज जिले पर ये उपस्थित है ये मालिका वर्णित स्थान जिसका है, जिसका नाम है शमी वृक्ष। तो फिर यहाँ पे भक्त जो हैं कुल मिला के भक्त यहाँ पर यहाँ पे है 313, मतलब गुप्त भक्त, और 256 में से जो भक्त हैं, और यहाँ पे 256 में से जो मालिका के भक्त हैं जो अंतिम समय में भगवान की प्रचार प्रसार काम करेंगे, जिनको अलग अलग काम भी दिया गया है, तो इनकी संख्या है मात्र 23। तो 23 भक्त जो है वो मयूरभंज जिले में भी हैं। तो फिर कैसा लगा आज का ये वीडियो comment बॉक्स में आप लिखिए। और यहाँ पे देखिए बहुत ही मतलब बैलेंस के साथ मैं यहाँ पे बैठा हूँ, हालांकि कैसे क्या कुछ करके ऊपर तो आ गया, अभी नीचे जाने का मेरा तो साहस नहीं हो रहा है। लेकिन आप कभी भी यहाँ पे आते हैं तो ऊपर चढ़ाई मत कीजिएगा, क्योंकि बिल्कुल ऊपर जाने के लिए कोई जगह ही नहीं है, कोई स्टेप्स यहाँ पे ऐसे बनी नहीं कि आप ऊपर तक पहुँचे। तो ये है वो गुप्त स्थान जिसका नाम है शमी वृक्ष। पांडवों ने या उनका जो दिव्यास्त्र है यहाँ पे छुपा के रखे थे बिल्कुल टॉप में। ये आप पीछे हम पीछे आप देख रहे हैं बिल्कुल जो ऊंचाई है, ऊंचाई पर है जो है कमल की तरह एक जगह है वहाँ पे, कमल की तरह, कमल के बिल्कुल बीचों बीच में जैसे वो केसर होता है वहाँ पर के, केसर है, कोरड है, मतलब एक गुफा टाइप का है, और जिसके अंदर उन्होंने उनका जो दिव्यास्त्र है वहाँ पर रखे थे और किसी का हिम्मत नहीं था कि वहाँ पर पहुँच जाएं। तो फिर दिव्यास्त्र जो है वो वहाँ से फिर से महादेव शिव जी के आराधना करके उनका अनुमति लेके फिर उन्होंने वापस लिए थे। फिर उन्होंने जाके कुरुक्षेत्र में कौरवों के साथ फाइट किए थे। कैसा लगा आज का ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।